हेलो ट्रेडर्स, कल हमने आपको तीन Stocks और निफ्टी का चार्ट दिया था ट्रेड करने के लिए। तीन में से दो Stocks थे जिसमें कि मैं बाइंग करनी थी और सिर्फ एक स्टॉक ऐसा था जिसके अंदर मैं शॉर्ट सेलिंग देखनी थी और वो था अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट के अंदर आज हमने अपने ही लेवल के पास में कंफर्मेशन लेकर करके उसको ट्रेड किया था। निफ्टी के अंदर इतनी बड़ी, इतनी अच्छी ब्लैक रेड कैंडल बनी जिसको कि हम लोगों ने पहले अपने TELEGRAM CHANNEL में पोस्ट कर दिया था कि इसमें कल के सेशन में रेड कैंडल ही फॉर्म होगी, तो बाइंग मत कीजिएगा। इसके अंदर कल के दिन सिर्फ और सिर्फ हम लोग शॉर्ट सेलिंग देखेंगे। तो आज उन Stocks को देखेंगे, कल के लिए जो चार स्टॉक देंगे ट्रेड करने के लिए आप उसको देखना। इतने दिन से जितने भी सिस्टम्स बता रहे हैं, जो स्ट्रेटजीज हम दे रहे हैं ट्रेड करने के लिए, अब बारी है उन सिस्टम्स का एक एक करके यूज़ करो और कोई भी एक सिस्टम उठा लो, उन्हीं के उसी के अकॉर्डिंग आप लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। सो अंबुजा सीमेंट को देखिए जिसके अंदर हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, लोअर टाइम फ्रेम पर चलेंगे एंड लोअर टाइम फ्रेम पर आप देखना कल के कुछ हमारे सपोर्ट्स फॉर्म हुए थे। जैसे कि सिंपल आप यहाँ पर कुछ सपोर्ट्स देख रहे होंगे, एक ये वाला, यहाँ पर अगर हम लोग पूरा एक जोन मार्क कर दें तो देखिए यहाँ से लेकर के आगे तक, क्योंकि कल के सबसे लास्ट ये वाले सपोर्ट थे और कल मार्केट ने इन सपोर्ट्स को ब्रेक नहीं किया था और आज जैसे ब्रेक किया एक मूव हमें डाउन साइड की तरफ दिख गया। हालांकि जो प्रॉफिट्स थे वो हमने स्ट्रेच करके बुक किए, लेकिन फिर बल-, बाद में लगा कि हम और भी प्रॉफिट इसके अंदर से निकाल सकते थे, बट नहीं। सबसे पहले अपने ट्रेड बुक लॉगिन कर लेते हैं। सो यहाँ पर ओवरऑल अपनी क्वांटिटीज़ वगैरह देख लेंगे कितना क्या ट्रेड एग्जीक्यूट हुए थे। सो पोजीशन बुक में देखिए ओवरऑल हमारा सेवनटीन थाउजेंड एटी रुपीज़ का प्रॉफिट है, विच इज़ इनफ। जो एक माइंडसेट होता है ना कि ऑप्शंस तो हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पर कम पैसा लगता है। आप कम पैसा लगा लगा करके वहाँ पर एक एक लाख रुपए, दो दो लाख, तीन तीन लाख रुपये का नुकसान कर देते हो और आपको पता नहीं चलता है। चुपचाप प्रैक्टिस करनी ना प्राइस एक्शंस की, Stocks को उठाओ और Stocks को मास्टर कर लो, इस हद तक मास्टर कर लो कि फिर इसके बाद में आप डेरिवेटिव्स भी ट्रेड करो तो वहाँ पर भी आप प्रॉफिट ही निकालो। जब तक प्रॉफिटेबल नहीं बन जाते डेरिवेटिव्स मत करना, अदरवाइज बर्बाद हो जाओगे। हम सारे वीडियो में हम ये बात बोलते हैं। अट्ठाईस सौ क्वान्टिटी के साथ में हमने अंबुजा सीमेंट को ट्रेड किया था एंड स्टॉप लॉस करीब एक रुपये पाँच पैसे का स्टॉप लॉस था एंड ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट आपके सामने सेवेंटी थाउजेंड का प्रॉफिट था। कल दे दिया था हमने स्टॉक शॉर्ट करना था, आज हमने अपने कंफर्मेशन लिए ट्रेड किया। आज भी जो स्टॉक हम देंगे आपको देखना, सेल करने के लिए देंगे। अगर उन Stocks में आपको बाइंग का मौका मिला तो मत करना, अगर सेल का मौका मिला हम तभी ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। वापस से मार्किंग कर लेते हैं चार्ट्स के ऊपर। देखिए इससे अंबुजा सीमेंट के, अ, चार्ट्स को समझेंगे। डेली टाइम फ्रेम पर हमारा, अ, किस तरह से एनालिसिस थी, क्या देखते हुए हमने लेवल स्ट्रॉ किए थे एंड लोअर टाइम फ्रेम पर एंट्री स्टॉप लॉस टारगेट, इसको डिस्कशन करने के बाद में फिर हम लोग कल के लिए अपने Stocks देखेंगे एंड वहाँ पर हम लोग वीडियो क्लोज करते हैं। सो थैंक्स, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड बढ़ते हैं वीडियो में आगे। यहाँ पर बने हमारे साथ जो चीज़ अभी हमने कही आपसे कि कल के ये सबसे लास्ट सपोर्ट थी जिसको कि मार्केट ने कल के सेशन में ब्रेक नहीं किया था। ये जो ब्रेकआउट हुए ये आज के सेशन में हुए हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए सपोर्ट लिया गया, यहाँ सपोर्ट प्राइस ऊपर अगेन एक इसने जोन बना दिया, यहाँ पर यहाँ से फिर ये ऊपर चला गया, मतलब कि रेजिस्टेंस ब्रेक कर दिया। जिन्होंने भी बाई किया होगा उनके स्टॉप लॉसेस कहाँ पर लगे होंगे, ये वाला मेरा यहाँ पर स्टॉप। मॉर्निंग की नाइन फिफ्टीन की कैंडल बनी, इसने सबके स्टॉप लॉसेस ले लिए।
अब अगर इसको ऊपर की तरफ जाना है तो फिर ये यहाँ से ऊपर की साइड में चला जाए, क्योंकि कल के जो हमारे एरियाज थे इसके ऊपर मार्केट ट्रेड कर रही थी। अब अगर इसको ऊपर की साइड में जाना था तो ये ऊपर की तरफ चला जाता, बट प्राइस ने अगर कल के मेरे सपोर्ट्स को मॉर्निंग की सबसे पहली कैंडल्स के थ्रू ब्रेक किया है, वापस प्राइस फिर हमारा अप साइड की तरफ क्यों नहीं गया? अगर इसे नीचे की तरफ नहीं गिरना है और इसने सिर्फ स्टॉप लॉस लेने के लिए मूवमेंट दिखा तो फिर स्टॉप लॉस लेकर के चुपचाप ऊपर की तरफ चला जाए। ये कल के एरिया के पास में ट्रेड क्यों कर रहा है, ये क्वेश्चन हमें करना होगा। अगर किसी स्टॉक के अंदर आपको बाइंग करनी है ना तो उसका अपोजिट सोचो कि अगर इस स्टॉक को नीचे गिरना तो ये करेगा क्या। लास्ट में हम देखेंगे बिल्कुल अपोजिट साइड में कि जिस दिशा में हम ट्रेड करना चाह रहे हैं उस दिशा में मार्केट पूरी तरह से मूवमेंट दिखा रही है, तभी ट्रेड करेंगे। बाद में देखिए प्राइस ने डाउन साइड के मूवमेंट्स दिखाए, एक सपोर्ट अप साइड की तरफ प्राइस गया। अगेन देखिए जब दूसरी बार में प्राइस ने मोमेंटम डाउन साइड की तरफ दिखाया ना, ये पॉइंट बना था अपना एंट्री का पॉइंट, एंड ये वाला जो स्विंग एरिया था हमारा यहाँ पर हमने अपना लगा दिया था स्टॉप लॉस, क्योंकि अगर मार्केट ने अगेन कल के रेजिस्टेंस के ऊपर मोमेंटम स्टार्ट किए तो फिर प्राइस क्या करेगी ना, हायर हाई लगाए तो प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला जाएगा, ये यहाँ से एक दूसरा हाई लग जाएगा और प्राइस हमारा ऊपर की साइड में निकल जाए। बट हुआ क्या, यहाँ पर लोज टूट गए, यहाँ से इसको रेजिस्टेंस मिल गया, तो स्टॉप लॉस लगाने का सबसे अच्छा एरिया ये वाला मिल गया एंड एंट्री का सबसे अच्छा पॉइंट हमको मिल गया ये वाला। सो यहाँ से एग्जीक्यूशन हो गए। टारगेट्स में बुक करें तो हमारा सबसे पहला एरिया था 424.90, यहाँ पर हमें बुक करने थे। क्यों बुक करने थे? अब सिंपली इसका जो आंसर मिलेगा डेली टाइम फ्रेम पर। डेली टाइम फ्रेम पर देखिए इसके सबसे लेटेस्ट सपोर्ट कौन से थे। यहाँ पर देखिए प्राइस ने एक स्विंग बनाया था ना, और यहाँ से सीधे ऊपर की तरफ चला गया। वापस देखिए प्राइस नीचे की तरफ आया, सेम स्विंग्स है ना, प्राइस नीचे सस्टेन नहीं हुआ और ये फिर से ऊपर की तरफ चला गया। मतलब कि ये वाला जो स्विंग था प्राइस यहाँ पर सस्टेन हो रहा था, इसी जगह से प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया ना। फिर से देखिए प्राइस अगर हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है तो उसको सबसे पहले सपोर्ट कहाँ से मिलेंगे, ये यही वाला एक एरिया होगा जहाँ से उसको सपोर्ट्स मिल सकते हैं। सो दैट्स वाई ये हमारा फर्स्ट टारगेट था। लेकिन मॉर्निंग में जितनी हैवी वॉल्यूम के साथ प्राइस ने हमारे सपोर्ट्स को ब्रेक किया ना, कॉन्फिडेंस आया कि प्राइस अभी और नीचे की तरफ जाएगा। दो ही कैंडल्स में इसने हमें करीब एक परसेंट का मूव दिखा दिया, यहाँ से लेकर के यहाँ तक 1.25%। जैसे ही प्राइस फिर हमारा नीचे की दिशा में आया, यहाँ से फिर हमने अपने टारगेट्स बुक कर लिए, प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया और जब दोबारा नीचे की दिशा में आया था यहाँ से, तब फिर हम यहाँ से बाहर निकले। सबके अपने अपने सेगमेंट्स हैं, कोई डेरिवेटिव्स को ट्रेड करने की ख्वाहिश रखता है, कोई Stocks को ट्रेड करता है, कोई फॉरेक्स को ट्रेड करता है, कोई क्रिप्टो ट्रेड करता है, कोई एम सिक्स ट्रेड करता है। क्वेश्चन ये भी उठ सकता है कि जब हमें मालूम है निफ्टी इतना डाउन साइड की तरफ जा सकती है तो क्या हमारी प्रायोरिटी तो हमेशा स्टॉक ही है। कभी कदार हो गया कि बस स्वाद लेने के लिए हमने ऑप्शंस मार दिए, बस मन हुआ तो हमने कर दिया, वरना मेरी प्रायोरिटी हमेशा से स्टॉक है। कल के लिए हम लोग अपनी वॉच लिस्ट को रेडी कर लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक अपने पास है टाटा स्टील का। टाटा स्टील का ये जो एरिया है ना, बहुत इंपॉर्टेंट जोन है, बहुत अच्छा सपोर्ट है। कल अगर प्राइस आपको इस लेवल पर मिल जाए, इस एरिया पर या इससे हल्का बहुत अगर आपको ऊपर मिल रहा है, बहुत ज़्यादा ऊपर में ट्रेड एग्जीक्यूट मत करना। वन टू टू का टारगेट लोगे और चुपचाप ट्रेड क्लोज कर दोगे। दूसरा स्टॉक अपने पास है टाटा पावर। टाटा पावर के अंदर भी कल के दिन हम लोग बाइंग करेंगे एंड जो एरिया हमारा होगा two fifty seven, two fifty seven point three zero, यही मेरा सपोर्टिव पॉइंट होगा।
इस जगह से ही हम लोग बाइंग करेंगे, या तो इस लाइन पर या इस लाइन से थोड़ा सा प्राइस अगर आपको ऊपर की तरफ मिल रहा है तो यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करो, बट पूरे पेशेंस के साथ वेट करना कि प्राइस इस जगह पर आएगा तभी हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। एंड वन टू टू का टारगेट लेकर के हम ये ट्रेड अपना क्लोज कर देंगे। दो स्टॉक अपने पास और है S B I N. S B I N में कल के लिए हम लोग सेल साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। प्राइस जैसे ही अपने इन वाले सपोर्ट्स को ब्रेक करके नीचे की तरफ आए, जैसे ही नीचे की तरफ आपको मूवमेंट दिखाएगा आप इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग कर दोगे कंफर्मेशन लेने के साथ में, ब्लाइंडली नहीं कि सिर्फ एक कैंडल क्लोज हुई और आपने ट्रेड मार दिया। यहाँ पर प्राइस के सस्टेन होने का वेट करना, प्राइस सस्टेन होगा, सपोर्ट्स ब्रेक करेगा, आप लोग शॉर्ट सेलिंग कर दोगे, वन टू टू का टारगेट आउट। दूसरा स्टॉक अपने पास है एस बी आई कार्ड का। एस बी आई कार्ड में भी हम लोग सिंपली शॉर्ट सेलिंग करते हुए चलेंगे। एरिया हमारा ये वाला है, चार के चारों स्टॉक्स हम TELEGRAM CHANNEL पर पोस्ट कर देंगे, वहाँ पर जाओगे आपकी पूरा स्टॉक उनके लेवल्स वहाँ पर पिक में आपको मिल जाएंगे। दूसरा निफ्टी और बैंक निफ्टी के जो लेवल्स होंगे, लेवल्स वो लेवल्स हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर पोस्ट कर देंगे, मॉर्निंग में ही मिलेंगे। जैसे कि जनरली होता है, जो मार्केट का नेचर है, इसने आज के सेशन में मास्किंग बना दी है। जिस दिन प्राइस आपका मास्क कर लेता है ना, इस तरह की कैंडल बनाता है। नेक्स्ट डे हम लोगों को काफ़ी सोच समझ करके, क्योंकि जब हम लोग क्लासेस में मास्किंग वगैरह को पढ़ते हैं ना, तो यहाँ पर कुछ रूल्स होते हैं, कुछ सर्टन रूल्स होते हैं जिसको कि हमें अगले दिन ट्रेड में उसको लेकर के साथ में लेकर के चलना होता है। अदरवाइज़ क्या होता है ना कि प्राइस ने प्रीवियस डे का हाई भी ब्रेक किया है, लो भी ब्रेक किया है, इस चीज़ को याद रखिएगा, हाई और लो दोनों ब्रेक हैं। अभी हम लोग ये नहीं कह सकते कि प्राइस हमारा डाउन में है या फिर अप में, इसका कोई डायरेक्शन क्लियर नहीं है। तो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में इसका काफ़ी सारा असर पड़ता है। प्राइस आपका बाई करोगे तो स्टॉप लॉस जाएगा, सेल करोगे तो स्टॉप लॉस जाएगा। ओवरऑल हम कहना क्या चाह रहे हैं कि कल अगर आप निफ्टी को ट्रेड करो तो थोड़ा सा संभल करके करना है, क्योंकि चांसेस बहुत रहेंगे मार्केट या तो साइड में हो जाए या फिर आप बाई करो तो एसएल दे दो, शॉर्ट करो तो एसएल दे दो। बहुत सोच समझ करके काम करना। बाकी एस बी आई और एस बी आई कार्ड इन दोनों के अंदर हमको सेलिंग करनी है, टाटा पावर टाटा स्टील इन दोनों के अंदर हमको बाइंग करनी है। चारों स्टॉक्स हमने आपको दे दी, टेलीग्राम पर इसके लेवल्स भी मिल जाएंगे आपको। पेशेंस के साथ में बने रहो, मार्केट को छोड़ो नहीं। जितना कि मार्केट में बने रहना ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी है कि जिस एक सिस्टम के थ्रू आप काम करो उस सिस्टम को पकड़े रहना। अब जैसे हमने ये स्टॉक्स निकाल लिए, हमारा सिंपल सा स्टॉक सिलेक्शन की टेक्निक होती है पॉइंट ऑफ एक्शन। इतने सारे स्टॉक्स मेरी वॉच लिस्ट में हैं, इतने सारे स्टॉक्स, लेकिन अभी के सेशन में हमें जो सबसे सही जगह पर हमें स्टॉक्स लग रहे हैं ये चार stock, S B I card, S B I, Tata power, Tata steel, ये चार, ये हमें नाम रट गए। अब कल के लिए अगर हमें पूछोगे तो बिल्कुल हमें ये चार के चार स्टॉक्स के नाम मेरी जुबान पर हैं, हम इन्हें देखेंगे। अभी बिफोर मार्केट हमने जो स्टॉक्स निकाले, ज़रूरत पड़ती है कभी कभी कि हम रनिंग मार्केट में भी स्टॉक्स निकालते हैं तो उनकी टेक्निक्स दूसरी होती है, उनके ट्रेड करने का तरीका दूसरा होता है। एस बी आई कार्ड वगैरह हो गया, यानी कि बिफोर मार्केट जो स्टॉक्स हम निकालते हैं इनको मार्क करने की टेक्निक दूसरी है और उन्हें ट्रेड करने की टेक्निक्स दूसरी है। So thanks, good bye. I hope कि सभी लोग अच्छा परफॉर्म करोगे। रिस्क और मनी मैनेजमेंट को छोड़ना नहीं, आपका नुकसान तो नहीं ही होगा, इतना याद रखो और कॉन्फिडेंस के साथ में इन लेवल्स के ऊपर काम करना। तो शुक्रिया and I hope we will meet again.